आज भी रम चल पर दोखे सफर के और यह अपर आपने इस आपने परोसी राच , उत्तर ब्रदेश का वह शहर वंगे नाम तो गया कि उपर में कई सारे फिल्म में बन चुके हैं और कई सारी फिल्माइन भी बन चुके हैं आई यह चलते हैं रास्ते में दिखाते चलूंगा वहर एक चीज जिसे आप घर रटे देखेंगे और अच्छा लगेगा यह देखने में और मेरे जानने वाले भाई भी मुझे मिल गए हैं और भाई का दांट पता हैं कहा खो गया वाई दांट कहा था मैंने मैंने जब आपको छोड़ा था अपने पास से तो आपके मुह में सारे दांट अब दांट गये कहां अच्छा टुक्टू अटे-बटे-बटे-बटे दांट गिरता गया चलिए ठीक है दोस्तों यह तो रही मजाग की बात अब हम चलते हैं और आपको हरे को शीन पिठाओंगा मैं बैठाओंगा पीछे और फिर चीन को कैज करते हुए चलेंगे यहां से लगबख एक से दिर गंटे का सपर होगा आई यह देखते हैं खाइशा रहा हो वो सफर उमीद है आपको अच्छा लगेगा में सदक की और जा रहे हैं और यह साबने आपको दिख मेरा इसा राम लीला जो साइब तुरह हिंडुस्तान में कहीं भी बढ़्धा राम लीला होता है बुर्गपुजा के टामें एक्टुबर के महीने में तो इस यहां भी होता है तो तो अले बहुत है अधिए मुझे बहुत निकल जाने तो आए और यह चौप है मुचा है इ जाने दिटी चौप के नाम से बना जा जाए प्र दिटी चौप करना जाए अधिए तो अम लोग शॉटकर थोके एने प्र आवे और यही एने जाने अपने मंजीन तक ले कर जाए गा दो लगा को तो इसी रोड के अँप अधिक और गांधी पार के आगे और दूपर के आ माइक को आज जमने सब्सक्राइब के रखता है तापकि हवा की सरसराहट आपे आवाज खराब नहीं करें देखते हैं कैसा आवाज आता है कि पिछले प्लाग में अवा की सरसराहट आइसी आ रहे थी जो आपाद सुना ही नहीं दे रहता है और यह है शर्जी मंडी रुद्पूर का यहां पर होली की देखिए सारे सावान लगे हुए है और यह एक कतर में जो गाडियां खरिया यह स परिदारी करने के लिए इसमें बार्टेक्ट में अच्छे है कि यह सब यह जलनी का मुझा थेंकी है जैदी आप लुद्पूर या आज पार्स के रहने वाले हैं तो इन सब जगाव को देखके आपका याद तरुदाजा हो जाए कि उन्हों पारस का भी उजा जाए है यह है कि अब सुरेंदर बहुत तेज चला रहे हैं और यह दोस्तों यह चोरहा जो है यह रुद्पूर का सबसे बेस्तुतन चोरहा में शेख है इस चौक का नाम हमारत के बुद्पूर पुर्दान मंतरी इंद्रा गंधी के नोटे पर आया और इस चौक का नाम है इंद्रा चौक यहां के इंद्रा जी की एस्टूची भी लगी तो नगर निकर में सिफ्ट कर दिया तुरे यहां की तो क्या पूरे साहर की स्टैचू को इस जगा-जगा जगा जो में डोड़ पर लगावा तो इसको सिफ्ट करके एक ही जगा गांधी पार्क में कर दिये हैं अब आने वाले हैं मेरे बच्छे का इसकूल अविशेख यहीं से में 12 किया हुआ है और आयूस यहां शिक से लेकर नाइन तक पर रहा है उसके बाद इनका नया प्रांश्पूल गया था विलाश्पूल में वहां जाके यह सिफ्ट होगे और अव्शेख कॉलेज के चलाई था दिखाऊंगा आपको आयूस कहां पर्तमान श्कूल भी जो इ जाने कि मेरा चोटा बेटा अभी पर रहा है और इसकूल का नाम और एन पब्लिक इसकूल है अब मैं अपने ड्रैबर साम से पहुआ तो गारी वाले गारी भी दिरेगल करें थाकि हम इस कैमरे को इस सीन को कैमरे में कैट कर सकते हैं कि यह है दोस्तों अरे इंजिनियर निगलते हैं दोस्तों जी हाँ यह है अपक्स प्रूप इस्टिचूट जिसमें बीटेक की परहे बहुत बर्यां होता है और साथ में लगा हुआ है यह गेहूं को फसल यह हरे भरे गेहूं के फसल जब लहाते हैं तो जिनका है यानि कि किसान तो खुश होते ही है मुझे भी बहुत खुशी मिलती है क्योंकि यहीं वह चीज है जो हम लोगों को इस धरा पर जिंदा रखने के लिए चाहिए होता है काई से चाहे अपने बास कितना भी हो जाहा लेकिन जब तक इसकी उप्लर नहीं होती एपना जीवन चल नहीं शक्ता जीवन रूपी कारी आगे बर नहीं शक्ती में कि दोस्तों बैक्रॉंट में आपको इस दिख रहा होगा यह फैक्ट्री ही है और चीणी मिल का यह लोग इसका एक भी दाना मुझे खाना पशंद नहीं है मैं नहीं खाता हूँ लेकिन कई सारे निछे के दिवाने जो हैं उनकी उनको ख्याल में रखते हुए इस फैप्टी का निर्वान हुआ है शरक देखने आप एक समय ऐसा था जब इस सरक से गुजरने में या इस सरक पर एक वर जदी आप आगए और वापस घर चले गए तो गारी सर्विस भांगने लग जाते की लेकिन वह यह सबब बीते दिन की बात हो गई अब शरक आप जहां भी जाए इसी हिसाफ का मिलेगा इ जाहे आप रुद्वपूर उत्राखन उत्तरप्रदर्स यह हैं हिंदुस्तान के किसी भी एस्टेट की बात कर ले हर एक जगह सरक की क्वाल्टी इसी टाइप की अब हो गई है अमोमन गाउं तक इस क्वाल्टी की रोट पहुँच गई है अब हम लोग बुजार रहे हैं स अब चुछ के शामने जो है विलाशपुर का सबसे बड़ी नर्सरी में से एक नर्सरी यहां के लिए यहां मंझिल बिल्कुल पाश्ख है और कुछी मिनट में म पहुंच जाएंगे अपनी मंझिल की हो कि कि में बोट से हम लोग अब जहां पर जाना है उस असकल की ओर वाली जो पतली इस रोड है उच पर आ गएगी और में उसके अब को खेती दिखाता हूं चलता हूं यह यहां और यह भी गेहूं कि दोना तरफ देजी में लिखाँ आँ लगताइद इधर भी और प्लोट के इधर वी दोन तरफ जहनु के चिती होगी बहुत वर्यां और यह वह अच्वाट है जहां हम लोग आ रहे हैं जहां के लिए घरते निकले और यहां पर हमने वाइट को पार्क कर दिया और इसी परची भी यहां पर जिप्पा दिया तीस रुपए का टिकट है यहां पर बाइ दोस्तों रुद्रपूर में होली के दुकान से स्टार्ट वाइब कारवा अब यहां पर आके थम गई है इस मंदिर के प्रागन में मैं आ गया हूं बिलाशपूर से काफी दूर कैमरी के आसपास यहां पर चल रहा है किसान मेला और किसान मेला को देखने के लिए ही आज मै करीब दो गंटे के सफर के बाद पहुच गया हूं पीछे बैक्रोंड में आपको भब्यशा मंदिर दिख रहा होगा यह इस इलाके में बहुत ज्यादा फेमस मंदिर में से एक है कहा जाता है शावन में इस जिला में जितने भी लोग का मरीया आता है उसका 70 परसेंट अग करना चाहिए आप से से करना चाहिए मैं जरूर आप से करूंगा इस ब्लॉग को अभी तक देखते रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं फिर किसी और लोकेशन वे किसी और टॉपिक के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए विधा धन्यवाद दोस्तों इस ब्लॉग को भी तक देखते रहने के लिए